बाते करते हम खेतों की और उसके रखवाली की बाग बगी चब फल्फूलों और फसलों की हर्याली की हम बेजों की बाते करते उत्तम जलसन सादन की हम तो किनी की बाते करते फसलों के उत्तम जलसन की पर किसान का सपना सच हो जीवन सुख़द बनाने को गाउं गाउं की हर्यांगन का प्यारा साही दर्शन कुषि दर्शन कर सिदिभी किसानभाई भाई वहनों का सवागत है मैं हूं मिदुला आईए देखते हैं आज क्रिशी समाचार में क्या है खास रामगड के मचली पालकों के लिए मचली पालन सह बतक पालन योजना रामगड और हजारी बाग अनुदान पर ले सकते हैं सिचाई पंप सेट धान के बहतर उत्पादन के लिए उन्नत प्रभेद बिर्षा धान एक सो आठ और राश्री एक लगाएं और अब समाचार विस्तार से रामगड जिला के जो मचली पालक मचली पालन के साथ साथ बतक पालन करना चाहते हैं वे मचली पालन सह बत्थक पालन योजना से लाव ले सकते हैं इसके लिए लाभुक का अपना जमीन हो या 2022-2023 से अगले तीन वर्षों तक लीज पर लिया गया हो तालाब कम से कम एक एकड़ जल शेत्र का होना आवश्यक है इस योजना की कुल लागत एक लाख तिरपन हजा 3050 रुपिये प्रती इकाई है इसमें SC, ST और महिला लाभुक को 80 प्रतिशत और अन्य सविश्रेणी के लाभुक को 70 प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा इसके लिए 23 जून तक जिला मतस्य कार्याले में आवेदन दे सकते हैं क्रीशी प्रभाग छारखन सरकार की ओर से रामगड़ और हजारी बाग के किसानों को अनुदान पर पंप सेट और पाइप देने की योजना है इसमें 1.5-3 होर्स पावर तक के पंप सेट की इकाई योजना लागत 20,000 रुपिये है 3.5 होर्स पावर तक के पंप सेट की इकाई योजना लागत 30,000 रुपिये है इन दोनों पंप सेट के साथ 200 फिट पाइप भी दिये जाएंगे जबकि 1 होर्स पावर के सोलर पंप सेट की इकाई योजना लागत 90,000 रुपिये हैं इस योजना से लाब लेने के लिए रामगण और हजारीबाग के जीला भूमी सनरक्षन कार्याले से संपर कर सकते हैं। मचली पालक भाईयों आप यदि मचली पालन से ज्यादा लाब लेना चाहते हैं तो पारंपरिक वीधी से मचली पालन करने के बजाए आधुनीक और वज्ञानिक वीधी से मचली पालन करें। इसके लिए वग्यानिक और उन्नत तक्नीक से तालाव निर्मान, मचली बीज चयन, खान पान और देख रेख की व्यवस्था करें। इससे पारंपरिक विधी की तुलना में दो गुणा ज्यादा मचली उत्पादन होगा। जदी हम लोग मचली पालन को खेती के रूप में देखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसलिए कि आज तक परमपरागत मचली पालन हो रहा था। और जदी हम लोग कॉमर्शियल बेसिस पे जदी इसको लेके जाते हैं तो ज़्यादा फार्मर को बेनेफिसियल होगा। और परभंधन की बात आई तो सबसे पहला तो जदी हम लोग साइंटिफिक वेसे जदी तलाब का सारा प्रिप्रेशन करते हैं तो वह ज्यादा अच्छा होता है जैसे कि कम जगह में ज्यादा प्रोडक्शन करना है जैसे एक एकड़ में अभी तक जो खेती होती थी वह प लेकिन जो साइंटिफिक अप्रोच जो हुआ है इस छेतर में और इसमें अप्रोपर वेसे साइंटिफिक बेवस्ता जो किया गया है तो इसमें क्या है कि प्रोडक्शन रेट बढ़ा किसान भाईयों बारिश होते ही जल्द से जल्द उपरी जमीन यानि टार खेत और निचली जमीन यानि दोन नंबर एक में बुवाई कर लें। प्यार खेत के लिए बिर्सा धान 1, बिर्सा धान 109, बिर्सा विकास धान 110 या वंदना लगाएं, जबकि दोन एक खेत के लिए उन्नत प्रभेद राच्री एक, सवर्णा या संभा महसूरी लगाएं. बिर्सा धान 1, 75 दिन में तयार होता है और इसकी उतपादन शमता 25 क्विंटल प्रती हेक्टेर है. बिर्सा किसान धान 109, 85 दिन में तयार होता है और इसकी उपज 30 क्विंटल प्रती हेक्टेर है. बिर्सा विकास धान 110, 95 दिन में तयार होता है और इसकी उपज 35 क्विंटल प्रती हेक्टियर है वंदना 90 दिन में तयार होता है और इसकी उत्पादन शमता 30 क्विंटल प्रती हेक्टियर है जबकि राजश्री एक 40 दिन में तयार होता है और इसकी उपज 50 क्विंटल प्रती हेक्टियर है सौर्णा और संभा महसूरी 145 दिन में तयार होता है और इसकी उत्पादन शमता 60 और 55 क्विंटल प्रती हेक्टियर है पडलर एक ऐसा क्रिशी उपकरण है जो खेत में कादो करने का काम करता है राजी के जो किसान धान की खेती करने जा रहे हैं वे पडलर की सहायता से खेत में कादो करके धान का बिचड़ा रोप सकते हैं पडलर की कारिशमता एक से डेढ़ एकर प्रती दिन है आज हम जानेंगे हीरा प्रिष्टक कीट के रोग थाम के लिए क्या जैविक उपाय करें गोभी वरगिया फ़सलों में अन्य शत्रू कीटों सहीत हीरा प्रिष्टक कीट के नियंतरण के लिए ट्राइकोडर्मा का उप्योग करें इसके लिए 50-75,000 अंड़ा पर जीवी ट्राइकोडर्मा प्रती हेक्टेर की दर्ज से खेत में डालें एक-एक सप्ता के अंतराल पर 3-4 बार ये उप्चार करें और अब एक नजर राज्य के पांच प्रमुख शहरों के मौसम के मजाज पर आज राज्य के पांच प्रमुख नगरों के अधिक्तम और नियुंतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किये गए राज्य का अधिक्तम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस क्रिश्य समाचार में आज इतना ही अगले दिन अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ ताजातरीन खबरों के साथ तब तक के लिए दीजिए इजाज़त नमस्कार जोहार